डाउनलोड कीजिए mjt ऐप, जहां आपको मिलेगा स्टैटिक जीके, स्पेशल जीके और Current Affairs की videos, PDF, quizzes, audio revision बिल्कुल फ्री में। और साथ ही अपकमिंग एग्जाम के मॉक टेस्ट, ई बुक्स और स्टडी मटेरियल्स। तो देर किस बात की, download the MJT app now.
Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Mishra ji technical YouTube channel में। दोस्तों आज है 29 अक्टूबर और 29 अक्टूबर 2020 के Current Affairs से सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जितने बन सकते हैं आज की वीडियो में सब कुछ एक्सप्लेन किया गया है। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो आपको डिटेल में समझाई गई है। अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो वीडियो को जल्दी से कर दीजिए लाइक, अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए और चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोज़ का भी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आपको mjt ऐप पर और टेलीग्राम ग्रुप पर प्रोवाइड की जाती है। साथ ही साथ आप इसकी क्विज भी mjt ऐप पर सॉल्व कर सकते हो, तो mjt ऐप आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का हमारा पहला क्वेश्चन था, दूध से दही में बदलने के लिए किस बैक्टीरियम का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों लैक्टोबैसिलस का प्रयोग किया जाता है। अगला, विश्व में सबसे ज़्यादा बार फार्मूला वन रेस जीतने का रिकॉर्ड किसके नाम है? तो वो है लुइस हैमिल्टन, जिन्होंने 92 रेसेस जीती हुई हैं। चलिए अब बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने प्रत्येक जिले में मानव तस्करी विरोधी पुलिस स्टेशन स्थापित करने की घोषणा की? तो अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने घोषणा की है कि उत्तर प्रदेश के सभी जिले में, यानी 75 जिले हैं टोटल, तो सभी जिले में मानव तस्करी विरोधी पुलिस स्टेशन स्थापित किए जाएंगे। किस लिए? जिससे महिलाओं और बच्चों की सुरक्षा और बढ़ाई जा सके, ठीक है, क्योंकि मानव तस्करी में मैक्सिमम महिलाओं और बच्चों की तस्करी होती है। तो यूपी सरकार का एक और बड़ा कदम है महिलाओं और बच्चों की सुरक्षा में। इस प्रकार के जो पुलिस स्टेशन होंगे उनको पूरा का पूरा अधिकार होगा स्वतंत्र तरीके से इस मामले की जांच करें, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश के प्रत्येक जिले में मानव तस्करी विरोधी पुलिस स्टेशन स्थापित किए जाएंगे। अब आया है उत्तर प्रदेश, तो हम लोग बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश से जुड़ी कुछ पिछले दिनों में Current Affairs की घटनाओं के बारे में। उत्तर प्रदेश ने दोस्तों अभी हाल ही में प्रत्येक जिले में एल टू लेवल के कोविड नाइन्टीन हॉस्पिटल भी स्थापित करने की घोषणा की थी। सभी जिले में एल टू लेवल के कोविड नाइन्टीन हॉस्पिटल भी खोले जाएंगे। कोविड नाइन्टीन की एक करोड़ प्लस टेस्टिंग करने वाला पहला राज्य उत्तर प्रदेश ही बना है। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश ने लखनऊ में, अपनी राजधानी लखनऊ में सुपर स्पेशलिटी कैंसर सेंटर स्थापित करने की घोषणा की है। Safe city project mission Shakti कार्यक्रम ये उत्तर प्रदेश में ही अभी हाल ही में शुरू किया गया है। नोएडा में दोस्तों भारत की सबसे खूबसूरत फिल्म सिटी बनाई जा रही है एक हज़ार एकड़ की ज़मीन पर। साथ ही साथ नोएडा के एयरपोर्ट को डेवलप करने के लिए ज्यूरिख एयरपोर्ट से समझौता किया गया है।
2019 में दोस्तों घरेलू पर्यटकों को आकर्षित करने के मामले में टॉप पर रहा है उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश अभी हाल ही में प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर निधि यानी स्वनिधि योजना को लागू करने में भी शीर्ष राज्य बनकर आया हुआ है। तो ये तो थी उत्तर प्रदेश से जुड़ी करंट अफेयर के कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट। बात करते हैं स्टैटिक जीके की। उत्तर प्रदेश की राजधानी होती है लखनऊ। ये रहा मैप में उत्तर प्रदेश। योगी आदित्यनाथ जी बीजेपी पार्टी से यहाँ के हैं करंट टाइम पर चीफ मिनिस्टर। गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल जी। अच्छा, इन्हीं को मध्य प्रदेश का भी एक्स्ट्रा चार्ज मिला हुआ है, तो वर्तमान में मध्य प्रदेश की भी ये गवर्नर हैं। दुधवा नेशनल पार्क, चंद्रप्रभा गेंद सेंचुरी ये है उत्तर प्रदेश में ही। उत्तर प्रदेश के हाईकोर्ट का नाम है इलाहाबाद हाईकोर्ट, जिसके करंट टाइम पर चीफ जस्टिस हैं गोविंद माथुर जी। उत्तर प्रदेश में दोस्तों सबसे ज़्यादा विधानसभा सीटें हैं 403 प्लस वन। राज्यसभा में सबसे ज़्यादा सीटें यहीं से जाती हैं, 31 विधानसभा सीटें। 80 लोकसभा सीटें भी भारत के किसी भी राज्य की अपेक्षा सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश से ही जाती हैं, 80 लोकसभा की सीटें। क्लियर है बिल्कुल। उत्तर प्रदेश के दोस्तों पहले चीफ मिनिस्टर यानी पहले मुख्यमंत्री हुए गोविंद वल्लभ पंत जी, पहली महिला मुख्यमंत्री हुई सुचेता कृपलानी जी, जो कि उस टाइम पर भारत के किसी भी राज्य में सबसे पहली महिला मुख्यमंत्री थी। उत्तर प्रदेश की पहली गवर्नर हुई दोस्तों सरोजनी नायडू जी, जो कि पहली महिला गवर्नर भी थी और भारत की भी किसी भी राज्य में पहली महिला गवर्नर सरोजनी नायडू जी ही हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला है बोलीविया के राष्ट्रपति पद का चुनाव किसने जीता? तो अभी हाल ही में दोस्तों लुइस अर्से ने, किसने? लुइस अर्से ने बोलीविया के राष्ट्रपति पद का चुनाव जीत लिया है। लुइस अर्से ने 55.1% वोट हासिल किए हैं अपनी कंट्री में और राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव जीत लिया है। 8 नवंबर को, 8 नवंबर 2020 को ये राष्ट्रपति पद ग्रहण करेंगे, बोलीविया के राष्ट्रपति बनेंगे। तो अभी जो वहाँ पर अंतरिम राष्ट्रपति हैं जेनाइन एनेज, जो कि आपको बी ऑप्शन में दिख रहे हैं, जेनाइन एनेज का ये पद ग्रहण करेंगे क्योंकि ये अंतरिम है वहाँ पर अभी, ठीक है, टेम्प्रोरी रूप से वहाँ पर थे, तो अब इनका पद ये ले लेंगे लुइस अर्से और ये बन जाएंगे अगले राष्ट्रपति। बोलीविया आया है, बोलीविया के बारे में चलिए जान लेते हैं, वर्ल्ड मैप में देख लेते हैं। तो अब चूंकि दोस्तों बोलीविया जो कंट्री है ये एक साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट की कंट्री है, तो हम लोग पहले चलेंगे साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में। तो यहाँ देखिए ये रहा हमारा प्यारा भारत, यहाँ से हम लोग आएंगे दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप में यानी साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में। ब्राज़ील यहाँ पर दिख रहा है आपको बड़ा सा देश, ब्राज़ील के बगल में ही साइड में आपको मिल जाएगा बोलीविया, ठीक है, ये रही कंट्री बोलीविया। बोलीविया की राजधानी दोस्तों दो है, एक तो है ज्यूडिशियल, एक है एग्जीक्यूटिव। ज्यूडिशियल राजधानी है सुक्रे, क्या है? सुक्रे है ज्यूडिशियल कैपिटल इसकी, और इसकी करंट टाइम पर एग्जीक्यूटिव कैपिटल है लापेज, क्या? लापेज। यहाँ की करेंसी है दोस्तों बोलीविया नाओ, क्या है? बोलीविया नाओ है यहाँ की करेंसी। अगला है अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन दिवस कब मनाया जाता है? तो इंटरनेशनल एनिमेशन डे दोस्तों मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 28 अक्टूबर को। कब? 28 अक्टूबर को इंटरनेशनल एनिमेटेड फिल्म एसोसिएशन के द्वारा प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है इंटरनेशनल एनिमेशन डे।
कब से मनाया जाना शुरू हुआ? तो ये दोस्तों 2002 से मनाया जाना शुरू हुआ है, ठीक है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि दोस्तों 28 अक्टूबर के ही दिन अठारह सौ बानवे में 1892 को पहली बार पेरिस के एक म्यूजियम में एनिमेटेड फिल्म दिखाई गई थी और इसी वजह से एनिमेटेड फिल्म के बारे में, एनिमेशन के बारे में लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए और एनिमेशन के माध्यम से अपनी बातों को प्रेजेंट करने के लिए, अवेयरनेस फैलाने के लिए ये मनाया जाता है। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने डायरेक्ट पोर्ट एंट्री सुविधा का उद्घाटन किया? तो अभी हाल ही में केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया ने डायरेक्ट पोर्ट एंट्री सुविधा का उद्घाटन किया है। मनसुख मंडाविया ये दोस्तों केंद्रीय शिपिंग राज्य मंत्री हैं और इन्होंने डायरेक्ट पोर्ट एंट्री यानी डीपीई सुविधा का उद्घाटन किया है। ये क्या होता है? इससे दोस्तों जो एक्सपोर्टर्स हैं, जो निर्यातक हैं, ठीक है, जो अपना अपना व्यापार करने के लिए अपने उत्पादों को, अपने प्रोडक्ट को विदेशी मार्केट में बेचते हैं, उनके लिए आसानी करने के लिए, उनके बिजनेस प्रोसेस को, उनके एक्सपोर्ट करने के यानी कि विदेशों में माल भेजने के प्रोसेस को और उसकी स्पीड को तेज़ करने के लिए, प्रोसेस को आसान करने के लिए ये डायरेक्ट पोर्ट एंट्री सुविधा शुरू की गई है। क्लियर है बिल्कुल? तो मनसुख मंडाविया जी ने इसे शुरू किया है। नेक्स्ट, किस आईआईटी संस्थान ने हाईवे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए एनएचएआई के साथ समझौता किया? तो अभी हाल ही में आईआईटी जोधपुर ने दोस्तों हाईवे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए NHAI, national highways authority of India के साथ समझौता किया है। इस समझौते के तहत आईआईटी जोधपुर जो होगा वो हाईवेज इंफ्रास्ट्रक्चर को और ज़्यादा एडवांस और ज़्यादा हाईटेक और अपनी टेक्नोलॉजी का यूज़ करके बनाने के लिए हेल्प करेगा एनएचएआई का, ठीक है, national highways authority of India का। इसके बारे में थोड़ा सा और बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 1995 में, उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना हुई। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है और सुखबीर सिंह संधू जी हैं वर्तमान में एनएचएआई के अध्यक्ष। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला, श्री गुरु तेग बहादुर सिंह जी की 400वीं जयंती मनाने के लिए कितने सदस्यों की समिति गठित की गई? तो अभी हाल ही में दोस्तों श्री गुरु तेग बहादुर जी की 400वीं जयंती मनाने के लिए 70 सदस्यीय, 70 सदस्यों वाली एक कमेटी का गठन किया गया है। अब इस 70 सदस्यीय कमेटी के अध्यक्ष होंगे दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी जी, पीएम मोदी जी इसकी अध्यक्षता करेंगे। सचिव होंगे अजय कुमार भल्ला जी। अजय कुमार भल्ला जी वर्तमान में केंद्रीय गृह सचिव हैं, तो इसके भी सचिव ये सेक्रेटरी ये बनाए गए हैं, ठीक है, इस कमेटी के भी। दोस्तों इस कमेटी में टोटल 17 सदस्य हैं, मेंबर हैं, और इन मेंबर्स में कई राज्यों के चीफ मिनिस्टर हैं शामिल, कई विभागों के केंद्रीय मंत्री शामिल हैं, साथ ही साथ पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी भी शामिल हैं और लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला जी भी शामिल हैं। श्री गुरु तेग बहादुर जी की 400वीं जयंती को लेकर के जो भी इनसे रिलेटेड योजनाएं हैं, नीतियां हैं, कार्यक्रम हैं या फिर जो उत्सव आयोजित किए जाते हैं, उनको सही तरीके से सही टाइम पर ऑर्गेनाइज करवाना, ठीक है, उससे जुड़ी जो भी चीज़ें हैं उसका सही तरीके से प्रॉपर तरीके से ऑपरेट कराने की जिम्मेदारी होगी इस कमेटी की, ठीक है। अगला, 27 अक्टूबर 2020 को भारतीय सेना ने इन्फेंट्री दिवस का कौन सा संस्करण मनाया?
तो दोस्तों 27 अक्टूबर 2020 को इंडियन आर्मी ने अभी हाल ही में चौहत्तरवां इन्फेंट्री डे मनाया। भारत का चौहत्तरवां इन्फेंट्री दिवस था, जम्मू कश्मीर में ये मनाया गया। ठीक है, 27 अक्टूबर 2020 को प्रत्येक वर्ष 27 अक्टूबर को ही मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि दोस्तों 27 अक्टूबर के दिन ही 1947 में, 1947 में पहली बार इंडियन आर्मी ने आज़ादी के बाद पहली बार श्रीनगर में पाकिस्तानी आदिवासियों से डट करके सामना किया था, लड़ाई की थी। तो इसी वजह से इन्फेंट्री दिवस उसी की याद में मनाया जाता है, क्योंकि ये दिन स्वतंत्रता के बाद पहली बार सशस्त्र विरोधी मुठभेड़ थी। ठीक है, पहला मुठभेड़ था ये भारतीय सेना का। तो 1947 को इसी दिन की याद में ये मनाया जाता है जम्मू कश्मीर में। क्लियर? बिल्कुल। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है, नासा के किस टेलीस्कोप ने चंद्रमा की सतह पर पानी होने की पुष्टि की? तो दोस्तों नासा का अभी हाल ही में एक टेलीस्कोप है सोफिया। सोफिया टेलीस्कोप ने चंद्रमा की सतह पर पानी होने की पुष्टि की है। इस टेलीस्कोप ने जो देखा है उसके अनुसार दोस्तों नासा ने ट्वीट किया। नासा के जो चीफ हैं जिम ब्रिडेनस्टाइन, उन्होंने ट्वीट करके बताया कि चंद्रमा के साउथ पोल में, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव में, यानी कि दक्षिणी हिस्से में जहां पर सूर्य की उपस्थिति होती है, सूर्य की चमक पहुंचती है, रोशनी पहुंचती है, वहां पर एक घन मीटर में, एक घन मीटर बोले तो वन मीटर क्यूब, एक घन मीटर की ज़मीन पर मिट्टी में 12 औंस बोतल का, कितने का, 12 औंस बोतल पानी का पता चला है। ठीक है, तो याद रखिएगा एक मीटर क्यूब की ज़मीन में 12 औंस बोतल का पानी, ये पता लगाया है सोफिया टेलीस्कोप ने, ठीक है, नासा के। तो एक ये ऑन एन एवरेज इसका, इसके थ्रू जो टेलीस्कोप ने देखा है वो बताया है। नासा आया है, नासा से रिलेटेड अभी एक और क्वेश्चन आया था, चंद्रमा से भी रिलेटेड था, नासा से भी रिलेटेड था। नासा ने बताया था कि चंद्रमा पर वो फोर जी एल टी ई सुविधा शुरू करेगा, फोर जी एल टी ई सुविधा शुरू करेगा और इसके लिए उसने नोकिया के साथ समझौता किया है। किसके साथ? नोकिया कंपनी को चुना है इसके लिए। ठीक है, चलिए नासा आया है, नासा के बारे में बात करें। नासा का फुल फॉर्म होता है National Aeronautics and Space Administration, America की स्पेस एजेंसी है। जिम ब्रिडेनस्टाइन इसके करंट टाइम पर हैं एडमिनिस्ट्रेटर। उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी इसकी स्थापना। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है, हाल ही में अमेरिका ने किस देश को 400 हारपून ब्लॉक टू मिसाइल देने की घोषणा की? तो अमेरिका ने दोस्तों ताइवान को 400 हारपून ब्लॉक टू मिसाइलें देने की घोषणा की है। ताइवान को दिया जाएगा, क्यों? जिससे वो चीन का सामना कर सके। चीन तक ही मार करने वाली इसकी रेंज भी होगी। रेंज है इसकी 125 किलोमीटर। अभी मैं आपको दिखाऊंगा वर्ल्ड मैप में ताइवान कहाँ पर है, तो वहाँ से चाइना को मार करने वाली 125 किलोमीटर रेंज की ये हारपून ब्लॉक टू मिसाइलें होंगी। टोटल क्वांटिटी है 400। इसके लिए दोस्तों ताइवान के साथ 2.37 बिलियन डॉलर की। कितने की? 2.37 बिलियन डॉलर यानी अरब डॉलर की मिसाइल की डील हुई है अमेरिका और ताइवान के बीच में। क्लियर? तो चलिए अब देख लेते हैं वर्ल्ड मैप में ताइवान है कहाँ पर। तो सबसे पहले ये रहा हमारा प्यारा भारत। यहाँ से दोस्तों हम लोग आएंगे चाइना की साइड में। यहाँ पर दक्षिण चीन साइड की सागर साइड में है ताइवान, ठीक है। ये रहा, ये है ताइवान कंट्री और ये है चाइना। चाइना अपना पार्ट बताता है ताइवान को। इधर ऊपर आपको दिख जाएगा उत्तर कोरिया, साउथ कोरिया, ठीक है, North Korea, South Korea, Japan इधर है और यहीं पर है ताइवान। तो ताइवान देख रहे हैं आप लोग, बहुत ही नज़दीक है चाइना के। ताइवान की कैपिटल है ताइपे। यहाँ की करेंसी होती है न्यू ताइवान डॉलर और यहाँ की प्रेसिडेंट हैं तसाई इंगवेन। कौन है? तसाई इंगवेन है यहाँ की प्रेसिडेंट। एक तरीके से देखा जाए दोस्तों तो चाइना जो है वो इंडिया को छेड़ करके बहुत पछता रहा होगा, क्योंकि इसको चारों तरफ से घेर लिया गया है। सभी देश, बाकी जो देश हैं, चाहे वो जापान हो, ऑस्ट्रेलिया हो, ताइवान हो, अमेरिका हो, इंडिया हो, सब एक दूसरे मिल करके इनके पीछे पड़ गए हैं चाइना के। और उधर रसिया भी उतना खास इसका सपोर्ट दिखा नहीं रहा है। अब बाकी कंट्रीज़ की भी बात करें अगर यहाँ पर, तो बांग्लादेश को ये मिलाना चाहा तो बांग्लादेश पे प्रधानमंत्री चले गए वहाँ पर, उनको और अच्छे संबंध बनाने के लिए बांग्लादेश से उनके स्वतंत्रता दिवस में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हो रहे हैं और भी छोटी मोटी डील में हिस्सा कर ले रहे हैं। म्यांमार को शामिल करना चाहा ये चीन, तो फिर म्यांमार को आईएनएस सिंधुवीर दे दिया इंडिया ने, आपको याद होना चाहिए, अभी मैंने आपको बताया था। नेपाल को पहले आगे करना चाहा तो नेपाल को, नेपाल से भी समझौते मजबूत कर लिए गए एक बार फिर से। नेपाल हालांकि बीच में कुछ खफा था इंडिया से, लेकिन फिर समझौते कर लिए गए। श्रीलंका की बात करें, श्रीलंका को अपना जोड़ना चाहा, हम्बनटोटा बंदरगाह इसको एक्वायर कर ही लिया है, लीज पर लिया था चाइना ने, तो फिर श्रीलंका से संबंध मजबूत करना चाहा था वो, तो अब श्रीलंका में पहुंचे ही हैं माइक पोम्पियो, और कल की न्यूज़ आपने देखी होगी, उन्होंने पहुंचकर वहां पर चाइना की खूब बुराई की है वहां पर। पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान जो है ये खुद ही इसके अंदर गृह युद्ध चल रहा है, चुनाव आने वाला है। उसके बाद इधर आर्मेनिया और अजरबैजान को जो युद्ध चल रहा था उनमें ये अपनी सेना भेज चुका है, तो यहाँ भी ये सपोर्ट नहीं पा रहा है चाइना। यानी कुल मिला जुला कर कहा जाए तो चाइना चारों तरफ से घेर चुका है। ओके, अगला है, पीने योग्य पानी के दुरुपयोग करने पर भारत में कितनी सजा और जुर्माने की घोषणा की गई? तो दोस्तों अब भारत में पीने योग्य पानी के दुरुपयोग करने पर एक लाख रुपए तक का जुर्माना और पाँच साल तक की जेल हो सकती है। भारत में अब पीने योग्य पानी का दुरुपयोग नहीं किया जाएगा, ये करना कानूनन अपराध होगा। दोस्तों अभी C G W A, C G W A एक संस्था है, सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी, इसने गाइडलाइंस जारी की हैं और इसी गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग एक लाख रुपए तक का जुर्माना और पाँच साल तक की सज़ा का प्रावधान किया गया है। क्लियर? नेक्स्ट बात करते हैं। अगला, हाल ही में किस देश में एक चौराहे का नाम हरिवंश राय बच्चन जी के नाम पर रखा गया?
तो दोस्तों पोलैंड में एक चौराहे का नाम डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन जी के नाम पर रखा गया है। हरिवंश राय बच्चन जी आपको पता है भारत के मशहूर लेखक और कवि थे, अमिताभ बच्चन जी के पिताजी थे ये, ठीक है। तो पोलैंड में इनके सम्मान में एक चौराहे का नाम चेंज करके हरिवंश राय बच्चन जी के नाम पर रखा गया है। ओके, अच्छा, ऐसा ही मिलता जुलता एक क्वेश्चन आपको याद आ रहा होगा, कुछ ही महीने पहले आया था। इजराइल में एक रोड का नाम चेंज किया गया था। एक रोड का नाम, एक गली का नाम चेंज करके किसके नाम पर किया गया था? रविंद्रनाथ टैगोर जी के नाम पर किया गया था, रखा गया था। इसको भी आप याद रखेंगे। पोलैंड आया है, चलिए वर्ल्ड मैप में देखते हैं पोलैंड है कहाँ पर। पोलैंड दोस्तों एक यूरोपियन कंट्री है, तो यूरोपियन कॉन्टिनेंट की तरफ चलेंगे। सबसे पहले देख लीजिए, ये रहा हमारा प्यारा भारत। यहाँ से हम लोग आएंगे यूरोपियन कॉन्टिनेंट में, यूरोपीय महाद्वीप में। यूरोपीय महाद्वीप में यहीं पर आपको जर्मनी के पास दिख जाएगा पोलैंड, ये रहा पोलैंड, ठीक है। पोलैंड की कैपिटल होती है वर्साव। क्या है? वर्साव है यहाँ की कैपिटल। यहाँ के प्रेसिडेंट हैं आंद्रजेज डूडा। कौन है? आंद्रजेज डूडा। यहाँ की करेंसी होती है पोलिश जलोटी। क्या है? पोलिश जलोटी। तो बस दोस्तों ये तो थे हमारे आज के दिन के टॉप इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास इसे शेयर कर दीजिए। आप लोग शेयर करके अपना सपोर्ट मुझे दिखाइए। चैनल पर अगर नए आए हो या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, जिससे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन भी आपको टाइम पर मिलता रहे। इसके साथ ही इस वीडियो की क्विज आप लोग mjt App पर सॉल्व कर सकते हो। mjt App पर ही इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाएगी। और दोस्तों एक सिंगल इमेज फॉर्मेट में वन लाइनर के रूप में सभी क्वेश्चंस और आंसर्स को प्रोवाइड किया जाता है हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लो, वहाँ पर हमेशा दिन भर में क्विजेज चलती रहती हैं, तो आप लोग क्विजेज भी सॉल्व कर सकते हो, एक स्टडी का माहौल मेंटेन कर सकते हो। तो अगर आपका पढ़ने का मन ना कर रहा हो दिन में कभी भी, तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में जाओ, वहाँ पर क्विजेज चलती रहती हैं, तो क्विज सॉल्व करके थोड़ा सा आप लोग स्टडी भी चलता रहेगा और थोड़ा आपका मन भी डाइवर्ट हो जाएगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में ली कुन का निधन हो गया, ये किस देश के सबसे अमीर व्यक्ति थे? अगला, अगर एक व्यक्ति रिकेट से पीड़ित है तो उस व्यक्ति में किस विटामिन की कमी है? दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। कल की Daily GK Test से लिया गया है सेकंड क्वेश्चन। आप लोग अगर Daily GK Test नहीं देखते हो उसे भी देखा करो। इन दोनों क्वेश्चंस के बारे में आपको जो पता हो डिटेल में जरूर आंसर कीजिएगा और साथ ही साथ में इन दोनों प्लेलिस्ट की सभी वीडियोज को भी देख लीजिएगा। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।